नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ चल रहा उग्र विरोध प्रदर्शन थमने का नाम नहीं ले रहा है। शुक्रवार को उत्तर प्रदेश के कई जिलों में हिंसक हुए प्रदर्शन में पंद्रह लोगों की मौत हो गई है, जिसमें एक आठ साल का बच्चा भी शामिल है। जानकारी के अनुसार मेरठ में चार, बिजनौर, कानपुर, संभल में दो दो, मुजफ्फरनगर, फिरोजाबाद व वाराणसी में एक एक की जान गई है। हालांकि आई जी कानून व्यवस्था ने आठ की मौत की पुष्टि की है। आज स्कूल कॉलेज बंद है, कई जिलों में इंटरनेट ठप है। अमरोहा में महज एक अफवाह के कारण सड़क पर हजारों की संख्या में उतरी भीड़ ने तबाही मचा दी। शनिवार सुबह इलाके में एक अफवाह फैली कि पुलिस कस्टडी में किसी व्यक्ति की मौत हो गई है। इसके बाद भीड़ सड़क पर उतरी और जमकर उत्पात मचाया। इस दौरान उग्र भीड़ ने एक बाइक फूंक दी। उत्तर प्रदेश के डी जी पी ओम प्रकाश सिंह ने बताया कि उग्र प्रदर्शन मामले में अब तक चार सौ लोगों गिरफ्तार हुए हैं। लखनऊ में ही करीब एक दो सौ अठारह लोग गिरफ्तार हुए हैं। मीडिया से बात करते हुए उत्तर प्रदेश के डी जी पी ओम प्रकाश सिंह ने जांच जारी की है। इनमें एन जी ओ और बाहरी तत्व शामिल हो सकते हैं। उन्होंने लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की है। वहीं गाजियाबाद जिले के पांच थानों में तीन हजार छह सौ लोगों पर केस दर्ज किया गया है। पुलिस ने हंगामा करने के आरोप में इन लोगों पर केस दर्ज किया है। चार सौ से ज्यादा लोग नामजद भी इनमें शामिल है। पुलिस ने पैंसठ लोगों को गिरफ्तार भी किया है। प्रतापगढ़ शहर में अराजकता फैलाने वाले छप्पन अज्ञात उपद्रवियों के खिलाफ एफ I R दर्ज की गई है। सड़क जाम करने के मामले में एफ I R दर्ज हुई है। शुक्रवार को जुमे की नमाज के बाद एन एच जाम करने और शहर में उत्पात मचाने के मामले में नगर कोतवाली में एफ I R दर्ज हुई है। नागरिकता कानून के विरोध में देश भर में चल रहे प्रदर्शन के बीच मेरठ, मुजफ्फरनगर और बिजनौर में पुलिस प्रशासन ने पूरी तरह शांति व्यवस्था बना रखी है। इन तीनों शहरों में इंटरनेट सेवा बंद है और चप्पे चप्पे पर पुलिस फोर्स तैनात किया गया है। शुक्रवार को जुमे की नमाज के बाद मेरठ, मुजफ्फरनगर और बिजनौर में जमकर बवाल हुआ था। मेरठ में चार, बिजनौर में दो और मुजफ्फरनगर की गोली लगने से एक की मौत हो गई है। शनिवार को होने वाली पॉलिटेक्निक की विशेष बैक परीक्षा भी स्थगित कर दी गई है। देर रात इसका निर्णय लिया गया। प्रविधिक शिक्षा परिषद के सचिव संजू सिंह ने बताया कि अपरिहार्य कारणों से परीक्षा स्थगित की गई है। जल्द ही इसकी तिथि जारी की सूचना कर दी जाएगी। इससे पहले शुक्रवार की भी परीक्षा स्थगित कर दी गई थी।
प्रदेश में सभी विद्यालयों, महाविद्यालयों और विश्वविद्यालयों में शनिवार को अवकाश रहेगा। प्रदेश सरकार ने बुधवार को ठंड और शीतलहर के चलते बृहस्पतिवार और शुक्रवार को स्कूलों में अवकाश घोषित किया था। सरकार ने इस अवकाश को शनिवार तक बढ़ाया है। माध्यमिक शिक्षा विभाग की प्रमुख सचिव आराधना शुक्ला ने बताया कि शनिवार को सभी शिक्षण संस्थाएं बंद रहेगी। मेरठ में हापुड़ रोड पर थाना नौचंदी के पास भीड़ ने पुलिस पर पथराव व फायरिंग की और तीन पुलिस चौकियां फूंक दी। इस दौरान एक उपद्रवी की मौत हो गई है, जबकि एस पी सिटी समेत सात पुलिसकर्मी घायल हुए हैं। उपद्रवियों ने कई बाइक भी फूकी है। कुछ पुलिसकर्मियों व मीडिया कर्मियों को बंधक बना लिया गया। संभल में पुलिस की तीन बाइकें फूंक दी गई। पुलिस फायरिंग में एक प्रदर्शनकारी की मौत हो गई है। वहीं बिजनौर में दो उपद्रवी मारे गए हैं। तीन पुलिसकर्मी समेत एक दर्जन से ज्यादा लोग घायल हैं। मुजफ्फरनगर में गोली लगने से तीन लोग घायल हुए हैं।